नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल प्रभु, कसा काय भाव। भाई दस टीमें हो गई थी, हमने पर्ची देवी से पूछा, ग्लास में दो पर्चियां थी, दोनों महाराष्ट्रियन टीम्स की। ग्यारहवीं टीम u mumba, बारहवीं टीम होगी पुनेरी पलटन। तो आइए SWOS Analysis करते हैं पहले तीन सीजन की फाइनलिस्ट u mumba का। टीम की संरचना देख लीजिए, यहां भी मैं पहले बात करूंगा डिफेंडर्स की। girish ernak आ गए हैं भाई, खासम खास वो महाराष्ट्रन खिलाड़ी हैं। सुरेंद्र पहले ही मौजूद हैं, महेंद्र आ गए बेंगलुरु बुल से यहां, और फिर रिंकू, rinku sharma, वो सचिन तंवर का सोलो टैकल करने वाले खिलाड़ी पहले ही हैं। बाकी युवा डिफेंडर हैं, उनकी तरफ मैं फिलहाल नहीं देख रहा हूं क्योंकि ये चारों ही स्टार्ट करने वाले हैं। रेडर्स में चले जाइए, guman singh एफबीएम कार्ड दिखाकर वापस थोड़े कम पैसे में टीम में आए। जय भगवान टीम में ऑलरेडी हैं, हैदर अली इकरामी टीम में ऑलरेडी हैं, शिवम टीम में रिटेन किए गए थे। ईरानियन हैदर अली इकरामी के साथ साथ अली रेजा आए हैं, प्रणय राणे हैं, रुपेश हैं, सचिन हैं। ऑलराउंडर्स में एक और ईरानी आमिर मोहम्मद जफर दानेश, जो मुख्यतः रेडर हैं, Raiding की जिम्मेदारी संभालते हैं, और साथ में विश्वंत वी. ये है टीम की संरचना। अब आइए मजबूतियों पे। पहली ग्लेयरिंग बड़ी सॉलिड मजबूती टीम का defence. Girish Ernak left corner, Mahender Singh left cover, Surinder right cover और rinku sharma राइट कॉर्नर। अपनी अपनी पोजीशन के बेहतरीन खिलाड़ी हैं ये। देखने में ही बड़ा खतरनाक defence लग रहा है ये। ये टीम की बहुत बड़ी मजबूती लग रही है मुझे। दूसरी मजबूती एक्साइटिंग रेडर्स, वो रेडर जो भरोसा जगाते हैं। guman singh चलिए पिछला सीजन उतना अच्छा नहीं रहा, उससे एक सीजन पहले पटना के लिए अच्छा खेले। हैदर अली इकरामी टुकड़ों में अच्छा खेले, आमिर मोहम्मद जफर दानेश और साथ में अली रेजा, अली रेजा मीर जायन, ये ईरान के लिए एशियन गेम्स में उनके स्ट्राइक रेडर्स थे। फिर जय भगवान हैं, शिवम हैं, तो ठीक ठाक दिखने वाले एक्साइटिंग रेडर्स हैं। ये तीसरी मजबूती मुझे काफी ज्यादा रोमांचक लग रही है, वो है टीम के तीन नए कोच। गुलाम रेजा मजंदरानी ईरान से, के सी सुतार, केवल चंद सुथार, पहली बार उनकी आमद हुई है प्रो कबड्डी में, तो स्वागत सुतार साहब आपका। 2016 के वर्ल्ड कप में ईरान टीम के चीफ कोच थे। पिछली बार मैंने पूछा था कि बताइए केसी सुतार साहब कहां आपको दिखे थे, तो मुझे याद है अहमदाबाद में वर्ल्ड कप था, टीम शीट हमने देखी जब हमें मिली तो केसी सुतार ईरान के कोच, मैंने समझ में आया कि ये तो भारतीय नाम है, सुतार तो राजस्थान से होते हैं, मेरे मित्र हैं सुतार एक। तो उनसे जाके मिले तो पता चला वो वाकई राजस्थान से में, राजस्थान से संबंध है उनका और कई सालों से वहां काम कर रहे थे। अशन कुमार जी भी वहां काम करके आए थे। तो वो केसी सुतार अब ईरान से होते हुए ईरान के ही कोच के साथ u mumba में आए हैं। और तीसरे कोच जीवा कुमार जो पहले तीन सीजन यहां u mumba में खेले, लेजेंडरी लेफ्ट कवर। तो इन तीनों की कोचिंग तिकड़ी से मेरी बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं। चौथी मुझे बड़ी अच्छी मजबूती एक बनती हुई दिख रही है, वो धीरे धीरे पकेगी चीज एक दो सीजन में, वो है कि टीम अपना कोर बनाती जा रही है। जैसे पहले तीन सीजन में अनूप, रिशांक, जीवा, विशाल, सुरेंद्र, मोहित, ये कोर था। जैसे यूपी योद्धास सुमित, नितेश, गुरदीप, आशु, सुरेंद्र और अब प्रदीप ये कोर बना रही है, वैसे ही बेंगलुरु बुल्स अमन, सौरभ नांदल, महेंद्र चलो अब यहां आ गए, तो वैसे ही ये टीम अब कोर बना रही है। guman singh उस कोर का हिस्सा लग रहे हैं, सुरेंद्र उस कोर का हिस्सा लग रहे हैं, रिंकू उस कोर का हिस्सा लग रहे हैं, और भी कुछ खिलाड़ी अब जो टीम में ऐड किए गए हैं। तो ये मुझे लगता है कि उसी राह पर चल रही है कि खिलाड़ियों को अपने इकोसिस्टम में रखिए, जितनी देर प्रो कबड्डी होती है उन्हें रिटेन कीजिए या एफबीएम कार्ड से वापस लेके आइए, जैसे गुमान को लेकर आए, ताकि एक वो मुंबा की टीम का ब्रांड बने। ये अच्छी सोच है, दूरदर्शी सोच है, वही मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स वाली सोच है। चुनौतियां कहां आती हैं? कोई मैच विनिंग रेडर अभी तक नहीं दिखाई दे रहा मुझे, और I hope मैं गलत साबित हूं, लेकिन गुजरात में भी ऐसा अभी कोई 25-30 पॉइंट वाला रेडर नहीं दिखा था, u mumba में भी अभी तक नहीं दिखा है। क्या गुमान इस बार अपने कद को बड़ा कर सकते हैं, या आमिर मोहम्मद जफर दानिश या हैदर अली इकरामी या फिर अली रेजा मीरजायन अपने कद को बड़ा कर सकते हैं, हमें सरप्राइज कर सकते हैं? I hope ऐसा हो। लेकिन अनूप और रिशांक जो करते थे, अनूप जो टीम के स्ट्राइक रेडर थे, या जो अभिषेक ने किया एक दो सीजन, इस बार कौन करके दिखाएगा? ये चुनौती नंबर एक है। चुनौती नंबर दो, इस टीम का कैप्टन कौन है? अब जब कैप्टन की बात आती है और जब u mumba की बात आती है तो अनूप कुमार का नाम अपने आप ध्यान में आता है, फजल अत्राचली का नाम अपने आप ध्यान में आता है, क्योंकि टीम में अभी तक दो ऐसे मुझे दावेदार दिखते हैं। पिछली बार कौन थे? Surinder singh थे। इस बार girish ernak भी आ गए हैं, जो उनसे दो गुणे अनुभवी हैं, उनसे ऑलमोस्ट डबल सीजन पहले ही खेले हुए हैं और खासम खास महाराष्ट्रन हैं। क्या उनको कैप्टनसी आर्म बैंड मिलेगा? सुरेंद्र को मिलेगा? जिसे भी मिलेगा, ये एक चुनौती तो रहेगी। और इन्हीं दोनों को लेके तीसरी चुनौती भी आती है। सुरेंद्र का पहला सीजन याद कीजिए, जब अनूप टीम के कैप्टन थे, सीजन पांच था, तो अनूप का पूरा सीजन सुरिंदर को रोकने में गया, ओ सरदार भाई मत जाना, ओ सरदार साहब मत। सुरिंदर अग्रेसिव डिफेंडर थे, उन्हें रोकने के लिए एक खिलाड़ी लगता था। girish ernak को कौन रोकता था? नीलेश शिंदे रोकते थे, वो भी उतने ही अग्रेसिव हैं। सुरिंदर ने पिछले सीजन में चेंज किया, जब उन्हें कैप्टन बनाया गया तो उनके अंदर मैच्योरिटी आई, तब वो defence को चलाने लगे। अब जब साथ में सीनियर लेफ्ट कॉर्नर आ गए girish ernak, तो क्या सुरेंद्र वापस अपने जोन में जाएंगे कि भाई साहब आप संभालो टीम को, मैं तो वही अग्रेसिव होके खेलूंगा? या सुरेंद्र कैप्टन बने तो वो अपने से सीनियर लेफ्ट कॉर्नर को रोकेंगे क्या? या गिरीश उनको, बेसिकली गिरीश सुरेंद्र को संभालेंगे आगे जाने से, या सुरेंद्र गिरीश को संभालेंगे आगे जाने से? ये बड़ी प्यारी सी चुनौती होने वाली है टीम के लिए। defence की बात करते करते तीसरी चुनौती भी दिख रही है कि defence का कॉम्बिनेशन नया है। ठीक है, सुरेंद्र और Rinku right corner right cover right corner पहले खेले हैं, पर इन दोनों को मिलके कुछ ज्यादा करना नहीं होता है ना। कवर और कॉर्नर को, कवर पीछे हटेगा, कॉर्नर चेन लेके आएगा, बस ये इनका एक कॉम्बिनेशन है। लेकिन इस बार girish ernak एक नए राइट कॉर्नर के साथ खेलेंगे, girish ernak एक नए राइट कवर के साथ खेलेंगे, महेंद्र पहली बार रिंकू के साथ खेलेंगे, पहली बार वो सुरेंद्र के साथ खेलेंगे, और इस जोड़ी को देखने के लिए मैं लालायित हूं। ये एक चुनौती भी है और ये एक प्यारी सी आपके लिए अच्छी चीज भी है, वो मैं आगे अगले सेक्शन में बात करूंगा। लेकिन यहां कॉम्बिनेशन नए बने हुए हैं defence के, और ये हमेशा चुनौती होती है। अगली चुनौती परफॉर्मेंस प्रेशर, दो तरीके से। एक तो u mumba पहले तीन सीजन फाइनल खेली, पहली बार हारी जयपुर से, दूसरी बार जीती बुल्स से, तीसरी बार हारी पटना पायरेट से, दिल्ली में फाइनल हुआ था, मुझे याद है आखिर में defence में कुछ अग्रेशन आ गया था। उसके बाद अगले कई सीजन उस ब्रांड की कबड्डी आपने बहुत ज्यादा नहीं खेली। जब फजल अभिषेक अजीत कुमार की टीम थी तब थोड़ा सा वो ब्रांड हमें दोबारा दिखा, लेकिन अभी फिलहाल टीम के सामने चुनौती है उसी पहले तीन सीजन की प्रदर्शन को, पहले तीन सीजन के प्रदर्शन को रिपीट करने की। दूसरी चुनौती परफॉर्मेंस प्रेशर जो आता है वो है कोच साहब पर। गुलाम रेजा मजंदरानी पहले नॉन इंडियन कोच बने थे जिन्होंने एशियन गेम्स का गोल्ड मेडल जीता था जकार्ता पेलेम्बांग 2018 में। वो सफलता उनको एज अ कोच अभी तक प्रो कबड्डी में नहीं मिली, ना u mumba के साथ ना तेलुगु टाइटंस के साथ, उल्टा चुनौतियां ज्यादा थी। तो क्या उस प्रदर्शन के दबाव से गुलाम रेजा साहब, सुतार साहब, जीवा कुमार साहब उबर पाएंगे? मौके क्या हैं? पांच मौके हैं, बहुत बड़े बड़े मौके हैं। पहला जो मैंने पिछले सेगमेंट में चर्चा की थी, सुरेंद्र महेंद्र नया कवर कॉम्बिनेशन प्रो कबड्डी में पहली बार इकट्ठे हुए हैं, वैसे भी पहली बार इकट्ठे हुए हैं, पर दोनों हैं हिमाचल से surinder singh, mahender singh, दोनों बोलते हैं पंजाबी जबान, बड़ी प्यारी। तो दोनों को इकट्ठे एक साथ खेलता हमने देखा नहीं है कम से कम प्रो कबड्डी में। तो इस नए कवर कॉम्बिनेशन पे आपकी नजरें भी जरूर होनी चाहिए। दूसरा मौका इनके सीनियर पार्टनर गिरीश के पास। अब गिरीश है अग्रेसिव, लेकिन सबसे बड़े, सबसे तजुर्बेकार। तो गिरीश कैप्टन जो मर्जी हो, सुरिंदर हो, गिरीश हो, गिरीश की जिम्मेदारी बनेगी बाकी सारे डिफेंडर्स को चलाना। लीडरशिप स्किल दिखाइए, खुद पे भी नियंत्रण रखिए, बाकी खिलाड़ियों को भी प्रेरणा दीजिए। तीसरा मौका बनता है guman singh के पास। पटना में बड़ा अच्छा खेले सीजन आठ, नौ में बड़ी धनराशि मिली, डेढ़ पौने दो करोड़। परफॉर्मेंस वैसी नहीं रही, चोट भी आई थी, पर अब आप वापस आए हैं। एक स्ट्राइक रेडर बनने का बेहतरीन मौका है गुमान के पास। वो अभिषेक सिंह, वो अनूप कुमार, वैसा कुछ करके दिखाइए, मजा आ जाएगा। चौथा मौका है ईरान के खिलाड़ियों के पास, स्पेशली दो प्लेयर जो नए आए हैं, ताजा ताजा एशियन गेम्स खेल के, आमिर आमिर मोहम्मद जफर दानिश और अली रेजा मीरजायन। ये बात मैंने SWOS Analysis से पहले वाले वीडियोस में भी कही थी कि जब गुलाम रेजा साहब ऑक्शन में जाएंगे तो ईरान के दो तीन प्लेयर तो जरूर लेकर आएंगे। वो आ चुके हैं और उनसे बड़ी उम्मीदें हैं। पांचवा मौका उन्हीं कोचेस के पास, गुलाम रेजा साहब, सुतार साहब, जीवा अन्ना। पहली बार इनकी तिकड़ी हमने देखी है और तीनों अपने अपने हिसाब से बहुत बड़े नाम हैं। मौका है तीनों के पास कि u mumba को वापस उसी पुरानी ग्लोरी में लेकर जाइए। स्ट्रेटजी क्या रहेगी? मुझे लगता है कि defence से मैं शुरुआत करता हूं और defence में किसी तरह का मुझे आ, किसी तरह का डिफेंसिव खेल खेलते हुए ये टीम नहीं दिखाई दे रही। जब गिरीश हो, सुरिंदर हो, महेंद्र और रिंकू, चारों के चारों अग्रेसिव डिफेंडर हैं। शुरुआत करेंगे अग्रेसिव, शुरुआत करनी चाहिए अग्रेसिव, क्योंकि वो आपकी ताकत है। अगर तो अग्रेसिव defence खेल के टीम को फायदा होता है तो चलते रहिए, अगर कहीं नुकसान हो रहा है तो फिर एक कदम पीछे भी हटना आना चाहिए। लेकिन कम से कम शुरुआती कुछ मैचेस में मैं देख रहा हूं इस टीम के defence को आगे बढ़ के रेडर को दबोचते हुए। Raiding में मुझे लगता है कि टीम अगर डुओ डाई पे ना खेले तो फर्स्ट रेड पे भी ना खेले, सेकंड रेड पे खेलना गलत नहीं होगा, क्योंकि अभी गुमान को इस season में परफॉर्म करना है। अभी जय भगवान को, हैदर अली को, आमिर मोहम्मद को, अली रेजा को परफॉर्म करना है। तो ऑल आउट Raiding में जाने की शुरुआत में शायद आपको जरूरत ना पड़े। डुओ डाई नहीं तो सेकंड रेड पे खेल के भी आप एक संभली हुई शुरुआत कर सकते हैं।
शुरुआत अंत में बदल गई है, इस वीडियो का अंत हो चुका है, एक टीम बची है पुनेरी पलटन, उसका SWOS Analysis होगा अगले वीडियो में, और उसके बाद आप लोगों के सवाल जवाबों के, आप लोगों के सवालों के मैं जवाब दूंगा। वीडियो के नीचे भी सवाल पूछ सकते हैं या Twitter यानी एक्स पे जाइए, आई Sunil Taneja की आईडी को टैग करके अपने सवाल पूछिए। एक स्पेशल एपिसोड वीडियो आप लोगों के सवालों का, सवाल सही हो, उचित हो, ऑब्जेक्टिव हो तो जवाब देने में ज्यादा मजा आएगा। फिलहाल दीजिए इजाजत, पुनेरी पलटन का SWOS Analysis जल्दी लेके आऊंगा। जय हिंद।